हेलो दोस्तों दोस्तों क्या हाल चाल है आपके? आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज बात करने जा रहा हूँ मैं wagon r गाड़ी के बारे में। बहुत सारे भाइयों को ये होता है कि भाई यार wagon r taxi line में कैसी गाड़ी है, wagon r se kitna kama sakte हो आप दिल्ली एनसीआर में या और किसी और बड़ी शहर में। फ़िलहाल दिल्ली एनसीआर की बात करूँगा। Wagon r गाड़ी जो है दोस्तों टैक्सी के लिए ना यार बहुत शानदार गाड़ी है। एक तो सबसे सस्ती गाड़ियों में एक है ये, बाकी गाड़ियों के मुकाबले अगर देखा जाए स्विफ्ट डिज़ायर वगैरह इन चीज़ों के मुकाबले wagon r की कीमत कम है, इसकी मेंटेनेंस कम है और काम करने में ये गाड़ी किसी से कम नहीं है। बाकी चीज़ें कम है लेकिन काम करने में कम नहीं है। और दिल्ली एनसीआर की बात करें तो ये गाड़ी बेस्ट है। वो इसलिए क्योंकि यार यहाँ ना बहुत सारे एरिया ऐसे हैं, जैसे आप देखें ईस्ट दिल्ली में या बहुत सारे कंजेस्टेड एरियाज हैं जहाँ पर यार स्विफ्ट या और कोई बड़ी गाड़ी, चौड़ी गाड़ी, उसको दिक्कत होती है, गली मोहल्ले हैं यहाँ पर, कंजेस्टेड एरियाज हैं। Wagon r एक ऐसी गाड़ी है जो कि छोटी है, कॉम्पैक्ट गाड़ी है बिल्कुल, वो थोड़ा से कम स्पेस में भी अच्छी तरीके से ट्रैवल कर सकती है, काम अच्छा कर सकती है, जा सकती है अंदर, तकलीफ कम होगी मतलब। तो एक तो ये बेनिफिट है। दूसरा क्या है कि इसकी मेंटेनेंस ऑब्वियसली कम है क्योंकि इसके ताकत भी थोड़ी कम है। मैं बताऊं आपको, तीन सिलेंडर गाड़ी होती है तो ये इसकी थोड़ी मेंटेनेंस ऑफ कॉस्ट और कॉस्ट ऑफ रिपेयर जो है वो कम होता है इसका। एनसीआर में ये गाड़ी कितने का काम कर देती है? एनसीआर में ये गाड़ी मिनिमम बता रहा हूँ, कोई बुरे से बुरा काम भी करेगा तो प्रतिदिन दो हज़ार रुपये तो मिनिमम मैं बता रहा हूँ आपको, वो करेगा ही करेगा। हाँ, कुछ बुरे दिन कभी कभी आ जाते हैं ऐसा कि जिसमें कभी कभी थोड़ा सा कम हो जाता है कि पंद्रह सत्रह सौ का रह गया, लेकिन मिनिमम दो हज़ार रुपये की अर्निंग wagon r गाड़ी में आदमी दिल्ली एनसीआर में करेगा ही करेगा। और अगर वो ठीक ठाक चला रहा है, एक्सपीरियंस हो चुका है उसे, तो वो पच्चीस सौ तक जाएगा, उसके ऊपर भी जा सकता है, तीन हज़ार तक भी जा सकता है। नहीं तो दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में आपको wagon r गाड़ी काम करके देगी ही देगी। अब हम समझते हैं कि मान लो अगर उसने काम कर दिया पच्चीस सौ रुपये का, तो पच्चीस सौ रुपये का अगर wagon r गाड़ी काम कर रही है तो उसमें क्या बचत क्या है अगर टैक्सी लाइन में ola uber में बात करें तो। तो पच्चीस सौ रुपये का जब वो गाड़ी काम कर रही है ना, तो पच्चीस सौ रुपये में हम उसको मान के चलते हैं कि सीएनजी उसकी जो है सात सौ रुपये के आसपास अभी महंगी हो चुकी है। पहले तो हम इसका आंकड़ा पाँच सौ रुपये के आसपास रखते थे, लेकिन अभी हम मानते हैं चलो सात सौ रुपये की सीएनजी, या हम चलो आठ सौ रुपये की भी सीएनजी मान लेते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लगेगी क्योंकि वो तीन सिलेंडर गाड़ी है, थोड़ा एवरेज ज़्यादा अच्छी है गाड़ी की। आठ सौ रुपये की सीएनजी अगर माइनस कर देते हैं पच्चीस सौ में तो बचते हैं सत्रह सौ रुपये। सत्रह सौ रुपये में हम मानते हैं कि हम दो सौ रुपये मेंटेनेंस के निकाल के चल देते हैं, जिसमें डॉक्यूमेंटेशन आपके इंश्योरेंस वगैरह सब, परमिट, फिटनेस सब कुछ लगा के दो सौ रुपये अगर आप अलग रख देते हो मेंटेनेंस के, जो कि आप अपने मत गिना करो, वो अगर निकाल के रखोगे तो सही रहोगे। तो दो सौ रुपये अगर हम और निकाल देते हैं मेंटेनेंस और पेपर वर्क के तौर पर, तो सत्रह सौ में से और दो सौ कम कर दिए तो आपको बचते हैं पंद्रह सौ रुपये।
पंद्रह सौ रुपये में दोस्तों मान लो आपने कोई टोल वगैरह कटवाया तो सौ एक रुपये और माइनस कर दो, सौ रुपये आप अगर खा भी जाते हो, फिर भी मैं कहूँगा कि बारह से लेकर के चौदह सौ, पंद्रह सौ ये आप बचाओगे। पर डे का अगर हम कहें तो ये आप बचा लोगे इतने पैसे, तो इतनी आप अर्निंग कर सकते हो। इससे ज़्यादा करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, मतलब आप इसके अंदर बारह तेरह सौ रुपये प्रतिदिन के बचा सकते हो सारे खर्चे काट करके। पंद्रह सौ तक भी जा सकता है और कभी कभी ये हज़ार तक भी आ सकता है। तो ये आप मान के चले कि हज़ार तक कम आएगा, जो बंदा काम कर रहा है ना इसके अंदर वो इतना बिठा देता है आंकड़ा, इसके अंदर इतना आंकड़ा wagon r में बैठ जाता है कि आपको लगभग तेरह सौ से पंद्रह सौ रुपये के आसपास की बचत खर्चे काट के, अगर आप पच्चीस सौ के आसपास का काम कर रहे हो। सीएनजी सौ दो सौ कमती बढ़ती हो सकती है भाई, आपके ट्रैवल के ऊपर है कि कहीं आप ज़्यादा जाम में तो नहीं फंसे, तो ये मान के चलिए तेरह सौ से पंद्रह सौ तक की ईजिली बचत कर सकते हो। मंथली आप लगा लें तो ये आंकड़ा जो है पैंतीस से चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार का बैठ जाता है। अब अगर आपकी किस्त मान लो, अगर गाड़ी की, अगर आपने नई गाड़ी ली है, आपकी तेरह चौदह हज़ार की किस्त भी है या पंद्रह हज़ार की किस्त भी है, तब भी आप जो है इसके अंदर मतलब आप मान के चलो बीस से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये सारी खर्चे काटने के बाद, अपनी इंस्टॉलमेंट काटने के बाद बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की अर्निंग wagon r में कर सकते हो। और किस्त तो हमेशा के लिए नहीं होगी, मान लो तीन साल का लोन होगा या चार साल का होगा तो वो किस्तें कंप्लीट हो जाएंगी। मतलब आप चाहो तो घर चला सकते हो अपना, और किसी की नौकरी करने से बेहतर अगर आपके पास दो लाख रुपए के आसपास की डाउन पेमेंट का इंतज़ाम है आपके पास, नहीं है तो थोड़ा बहुत कर लो किसी से। और अगर आप इस टैक्सी लाइन में आना चाहते हो तो wagon r गाड़ी बढ़िया ऑप्शन है और सदाबहार ऑप्शन है। बस इसमें एक चीज़ ये समझ लें कि इसमें आउट स्टेशन की बुकिंग थोड़ी कम रहती है अगर कंपेयर करें डिज़ायर और बाकी गाड़ियों के मुकाबले। आउट स्टेशन के लिए थोड़ी ये चॉइस इसकी कम करते हैं राइडर्स, ये इसका थोड़ा सा ड्रॉबैक है। लेकिन लोकल में जैसे एनसीआर में और किसी एक आध शहर में, दो शहर में अगर आप लोकल में चलते हो आप, तो ये बढ़िया ऑप्शन है। भाई एनसीआर से बाहर की बुकिंग आपको, आउट स्टेशन की बुकिंग इसमें कम आएंगी, ये नहीं कह रहा आएंगी नहीं, लेकिन कम आएंगी इसके अंदर, क्योंकि थोड़ा सा राइडर जो है सिडान गाड़ियों को ज़्यादा महत्व देते हैं, लेकिन वही राइडर जो है एनसीआर में wagon r को ज़्यादा महत्व देते हैं। क्यों? क्योंकि ये निकल जाती है थोड़ा सा कम स्पेस में भी, थोड़ा जगह कम लेती है, कॉम्पैक्ट होती है ना गाड़ी ज़रा। तो आ, मेरी रिकमेंडेशन है, कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी बढ़िया है, wagon r गाड़ी सदाबहार गाड़ी है, और इस समय टैक्सी में तो बहुत ज़्यादा चल रही है, प्राइवेट से ज़्यादा लोग इसको टैक्सी में ही यूज़ कर रहे हैं। तो टैक्सी का एक लेबल सा भी लग गया है इस गाड़ी के ऊपर, टैक्सी मतलब wagon r. तो wagon r लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, नए मॉडल वाली गाड़ी बहुत अच्छी है, पुरानी वाली भी बहुत अच्छी थी, लेकिन नई वाली तो और अच्छी बना दी है। तो अर्निंग मैंने आपको बता दी है इसके अंदर कि कितनी आप अर्निंग कर सकते हो इसके अंदर, और ये रियल अर्निंग है। मतलब मैं बता रहा हूँ कि थोड़ा बहुत देखो, किसी के काम में भी आप इसके अंदर आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेटली बता नहीं सकते कि कोई कितना कमा रहा है इसके अंदर, क्योंकि हम सबके डिवाइस नहीं देखते।
हम अपने अनुभव बता रहे हैं कि हम क्या काम करते हैं इसके अंदर। तो Wagon r गाड़ी बढ़िया रहेगी दोस्तों, ले सकते हैं आप इसके अंदर। ज्वाइन करें अपना Ola Uber में ज्वाइन करें, वैसे भी कहीं पर भी ये गाड़ी अटैच हो सकती है। आउट स्टेशन के लिए थोड़ा कम रहेगी। ठीक है दोस्तों, Wagon r की जानकारी पसंद आए अगर आपको तो इस वीडियो को जो है लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। ऐसे नए नए टॉपिक्स में नए नए वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूँगा। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।